हम लोग सीखेंगे आपको organization structure के बारे में, ठीक है ना। किसी भी organization का यानी कंपनी का organization structure क्या होता है, यानी कि किसी भी कंपनी का जो संगठन है उसकी संरचना कैसी होती है, इसको हम लोग को समझना है और सीखना है। अब देखिए, जैसे कोई भी organization है वो जो चल रहा है, तो किसी एक संगठन में अगर दो लाख तीन लाख आदमी काम कर रहा है तो कोई तो होगा जो उस संगठन को लीड कर रहा होगा हर एक लेवल पे। कोई एक आदमी से तो नहीं चल रहा होगा संगठन। तो वो संगठन का संरचना आखिर कैसे है? कोई भी, जैसे मान लीजिए बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों का अगर हम लोग नाम लेते हैं, अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, ओला है, उबर है, स्विगी है, या फिर जो पीएसयूज है उसका ही अगर हम लोग देखें तो भेल है, गेल है, सेल है, एन टी पी सी है, पावर ग्रिड है। तो ये सब जो organization है वो आखिर चल कैसे रहा है, ठीक है ना, कौन उसको लीड कर रहा है और किस तरीके का organization का structure है, इसको हम लोग को समझना जरूरी है कि कोई भी organization अगर आप खुद भी चलाते हैं या फिर किसी organization में आप एज ए एम्प्लॉय वर्क कर रहे हैं तो आपको अपने organization के structure को समझना चाहिए और फिर तब आपको काम करने पता चलेगा कि हम क्या काम कर रहे हैं, किसके लिए काम कर रहे हैं। तो चाहे खुद का भी आप चलाएं या फिर किसी दूसरे organization से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप में अगर एसोसिएटेड हैं तो उस organization को समझना जरूरी है और उस organization को ही नहीं समझना जरूरी है, उसके structure को समझना जरूरी है। तो देखिए, सबसे पहला जो ओल्डेस्ट मेथड अगर हम लोग कह लें और बहुत ज्यादा मैन पावर को अगर हैंडल करने के लिए जो मेथड्स यूज हो रहा है वो है आपका हिरार्कियल मेथड, ठीक है ना, श्रेणीबद्ध। हिरार्की का मतलब क्या है? श्रेणीबद्ध, मतलब इसमें जो पावर का जो ट्रांसफर है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, मतलब कमांड जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में चलता है। अब इसको आराम से हम लोग समझते हैं। तो जैसे हिरार्की पैटर्न में जो कमांड है वो ऊपर से नीचे की ओर फ्लो करता है। समझिए क्या मामला है। जैसे कोई organization है या कोई कंपनी है, यही कंपनी है हमारी लाइट की, उस कंपनी में या हमारे पेन की कंपनी है, तो जो सबसे ऊपर होगा ना उसको हम लोग कहते हैं बोर्ड, ठीक है ना, बोर्ड कहते हैं, यानी कि मेंबर ऑफ बोर्ड है जो organization को चला रहा है। उसके नीचे ये बोर्ड क्या करेगा तो एक सी ई ओ रखेगा, ठीक है ना, सी ई ओ, ठीक। अब ये सी ई ओ जो है सो हर डिपार्टमेंट का एक हेड जो है वो रख दिया, ठीक। जैसे मान लीजिए कि हर कंपनी में कंपनी के अनुसार डिपार्टमेंट्स जो है सो चेंज होगा। जैसे मान लीजिए कोई अगर मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी है तो उसका प्रोडक्शन का डिपार्टमेंट होगा, are and D का डिपार्टमेंट होगा, सेल्स का डिपार्टमेंट होगा। कोई सर्विस की कंपनी है तो उसका जो है सो प्रोडक्शन का डिपार्टमेंट नहीं होगा। तो कंपनी के अनुसार उसका जो डिपार्टमेंट है वो चेंज होगा। अब सी ई ओ के नीचे जो है सो मान लीजिए कोई मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी है तो कैसा डिपार्टमेंट है, एक पहला डिपार्टमेंट है प्रोडक्शन का, ठीक। अब प्रोडक्शन का डिपार्टमेंट है तो एक प्रोडक्शन का क्या होगा, हेड होगा, ठीक। उसी तरीके से एक मान लीजिए एच आर का डिपार्टमेंट है, एक जो है सो सेल्स का डिपार्टमेंट है, एक मान लीजिए प्रोडक्शन का डिपार्टमेंट ह्यूमंस का और सेल्स का, और एक मान लीजिए अकाउंटिंग का डिपार्टमेंट है, ठीक। अब इस प्रोडक्शन में भी क्या है कि इसका जो है सो एक सुपरवाइजर होगा और फिर इसके नीचे बहुत सारे कर्मचारी काम करेंगे। तो ये जो पैटर्न है इस पैटर्न को हम लोग कैसा कहते हैं, हिरार्की का पैटर्न, ठीक। अब ये जो कर्मचारी है इसको इसके सुपरवाइजर को रिपोर्ट करना है, सुपरवाइजर प्रोडक्शन हेड को रिपोर्ट करेगा, प्रोडक्शन हेड सी ई ओ को रिपोर्ट करेगा और सी ई ओ बोर्ड के मेंबर्स को रिपोर्ट रिपोर्ट करेंगे। हर डिपार्टमेंट का ऐसा ही मामला है। तो ये जो organization का structure है उसको हम लोग हिरार्की पैटर्न कहते हैं। ये सबसे पुराना है और इसमें क्या है कि कोई भी आदमी जो है सो वो किसी को बाईपास नहीं कर सकता है, इसको इसी को रिपोर्ट करना है, इसको इसी, सबके पास अपना अपना पावर है, उसी अनुसार उसी दायित्व के साथ वो काम करेगा, ठीक। अब इसके बाद दूसरा है Functional यानी कि कार्यात्मक organization. Functional organization कहते हैं कि फंक्शंस के अनुसार organization जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। फंक्शंस के अनुसार organization का डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये है कि कार्यात्मक रूप से जैसे सेल्स का टीम है वो अलग काम कर रहा है, कोई जो है सो मार्केटिंग का टीम है वो अलग काम कर रहा है, अकाउंट का टीम है अलग काम कर रहा है, और जस्ट इसके ऊपर एक बॉस है। मतलब ज्यादा सीधी नहीं है, गैप जो है वो बहुत कम है, तो उसको हम लोग Functional organization कहते हैं। Horizontal or Flat organization कहते हैं कि जितनी भी स्टार्टअप सब टाइप की organization है वो सब Horizontal या फिर फ्लैट टाइप के organization structure के अंतर्गत आता है। मतलब एक ही लाइन में सब कोई है, Horizontal मतलब क्या होता है, एक ही लाइन में या फ्लैट में एक ही लाइन में सब कोई है, हर डिपार्टमेंट का लोग है और organization के लिए काम कर रहा है। तो छोटे लेवल का जो organization है, जो स्टार्टअप टाइप का कह सकते हैं, यानी बिगिनिंग स्टेज में जो organization है वो जनरली हॉरिजॉन्टल या फिर फ्लैट टाइप का होता है। Divisional जो बहुत बड़ा और यही स्टार्टअप अगर बहुत बड़ा हो गया तो किसका रूप ले लेगा, Divisional टाइप का organization structure का। जैसे मान लीजिए भारतीय रेल है, उसको कैसे बांटा गया, डिविजन्स में बांटा गया, तब वो चल रहा है। जैसे केंद्रीय विद्यालय का संगठन है तो उसको डिविजन्स में बांटा गया, या फिर नवोदय का संगठन है उसको डिवीजन में बांटा गया, या फिर सी बी एस ई जो organization है उसको डिविजन्स में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। कोई भी बहुत बड़ा जो organization है वो डिविजन्स के फॉर्म में ही चल रहा है। जैसे इसका सबसे बड़ा उदाहरण क्या है, भारतीय रेल है, यानी कि इंडियन रेलवे, उसको डिवीजन में मतलब संभाग में बांट दिया गया। ये नॉर्थ ईस्ट रेलवे है, नॉर्थ नॉर्थर्न रेलवे है, ये साउथ ईस्ट रेलवे है, और उसको डिवीजन में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। उसके बाद Matrix. Matrix कहते हैं जैसे ग्रिड टाइप का organization जो होगा, ग्रिड टाइप का जो structure होगा उसको Matrix कहते हैं। जैसे पावर ग्रिड आप देखिएगा तो एक ग्रिड दूसरे ग्रिड से कनेक्टेड रहता है, दूसरे तीसरे से, तीसरा चौथे से। तो ये जो organization का structure है उसको हम लोग ग्रिड टाइप का organization या फिर Matrix टाइप का organization structure कहते हैं। जैसे एक अगर पावर स्टेशन है मान लीजिए, तो ये पावर स्टेशन दूसरे पावर स्टेशन से कनेक्टेड है और ये भी इससे कनेक्टेड है, और ये तीसरे से कनेक्टेड है, ये इससे कनेक्टेड है और ये इससे कनेक्टेड है। तो देखिए तीनों जो है वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो इस तरीके का जो organization structure होता है उसको हम लोग Matrix या फिर ग्रिड टाइप का organization structure कहते हैं। Team based मतलब टीम के आधार पे organization का structure, हर चीज का अपना अपना टीम है और वो टीम काम कर रही है, तो उसको हम लोग टीम टाइप का organization structure कहते हैं। ठीक। Network, नेटवर्क का मतलब है कि हर आदमी जैसे एक दूसरे से कनेक्टेड है उसको हम लोग नेटवर्क टाइप का organization structure कहते हैं। एक दूसरे से हर कोई कनेक्टेड है उसको हम लोग कैसा structure करेंगे, नेटवर्क टाइप का organization structure. इसके बाद फिर है आपको Process-based structure, मतलब प्रोसेस के आधार पे structure अगर है तो उसको हम लोग Process-based structure कहते हैं। जैसे मान लीजिए कोई सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस आपको दिया है पढ़ने के लिए, ठीक है ना, कोई सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन आपको दिया गया पढ़ने के लिए, तो उसको आप पहला स्टेप पढ़िएगा, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप, पांचवा स्टेप। आप ऐसा नहीं कि पांचवा स्टेप पहले पढ़ेंगे और फिर पहला स्टेप पढ़ेंगे, ऐसा कभी नहीं होगा। तो इस तरीके का जो काम जिस भी organization में है, ठीक है ना, कि स्टेप वाइज काम होगा, तो वहां जो organization का structure होगा वो होगा प्रोसेस बेस्ड। जैसे मान लीजिए लाइट बना रहे, तो सबसे पहले उसका किट बनेगा। किट जो है सो उसके आउटर बॉडी में असेंबल होगा। असेंबल होने के बाद उसमें एल ई डी लगेगा। एल ई डी लगने के बाद उसके ऊपर ग्लास लगेगा। फिर उस ग्लास को जो क्लिप है उससे टाइट या जो भी मटेरियल उसे टाइट किया जाएगा। फिर उसके बाद वो कहाँ जाएगा, पैकेजिंग में, फिर डिस्पैच में। ऐसा नहीं हो सकता है कि जैसे पहले कोई स्टेप मिस हो जाए। अगर मान लीजिए ग्लास न लगे और आगे चले जाए तो होगा क्या, प्रोडक्ट जो है सो वैलिड नहीं है, फिर आपका सही नहीं होगा, वो क्वालिटी में कहीं ना कहीं छट जाएगा। तो प्रोसेस बेस्ड जहां काम होता है और उसके लिए जो organization आपको बनाना पड़ेगा उसको हम लोग कहते हैं प्रोसेस बेस्ड structure. ठीक, Circular structure किसको कहते हैं? अब मान लीजिए इसमें बहुत अच्छा एक कंसेप्ट है कि जैसे मान लीजिए एक चक्का है और इसमें ये स्पोक्स जुड़ा हुआ है, तो यहां जो जुड़ा हुआ पॉइंट है इसको हम लोग कहते हैं स्पोक, और यहां जो सेंटर है उसको कहते हैं हम लोग हब। तो ये जो structure है उसको हम लोग Circular structure कहते हैं। यानी कि जो एक्सपीरियंस्ड आदमी है, जो रिसोर्सफुल आदमी है उसको हब पे बिठाएं, या जो रिसोर्सफुल लोकेशन है उसको हब डिक्लेयर करें, और जो सब उससे अभी एसोसिएट हो रहा है और बढ़ रहा है उसको हम लोग क्या बनाएं, स्पोक बनाएं। ठीक, तो जो टीम का जो लीडर होगा वो सेंटर में बैठेगा, ना कि टॉप में बैठेगा। दोनों में फर्क है, सेंटर में बैठना और टॉप में बैठना दोनों में फर्क है। टॉप में बैठने के बाद क्या है कि एक अगर नीचे वाला बंदा को अगर जुड़ना है तो वो बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर कोई आदमी सेंटर में है और सबकी तरफ से कनेक्टेड है तो इस तरीके का structure को हम लोग Circular structure कहते हैं। Line structure मतलब सिंगल लाइन कमांड है जो जा रहा है उसको हम लोग Line structure कहते हैं। ठीक, तो ये अलग अलग तरीके का organization structure है, फिर इसका पैटर्न है और भी बहुत सारा कुछ है। फिलहाल बेसिक में इतना इनफ है। आप फिर से चाहे तो एक बार रिकैप कर लें ये क्या क्या चीज हम लोगों ने सीखा है। तो सबसे पहले हिरार्की मेथड हम लोगों ने देखा, फिर Functional, फिर horizontal, divisional, matrix, team based, network, और फिर उसके बाद हम लोगों ने प्रोसेस बेस्ड, सर्कुलर और फिर Line structure के बारे में समझा। Okay, thank you.